राम राम भाई सभी को, कैसे हो सभी भाई? आशा करते हैं कि सभी स्वस्थ होंगे भाई, मस्त होंगे, तंदुरुस्त होंगे। आ जाओ भाई, अभी दिखाते हैं आपको हमारे टमाटर की फसल और प्याज की फसल। ये तो है भाई प्याज की फसल और इसी के साथ में है टमाटर। ये देखो, पहले प्याज देख लो भाई, बहुत ही बेहतरीन क्वालिटी की प्याज अपने खेत में खड़ी हुई है। और शनिवार का पानी का वार था भाई, पानी लगा रखा है, गिल्ली है थोड़ी सी। ये देखो जी प्याज, अभी मैं आपको साइज भी दिखा सकता हूँ प्याज का। ये देखो, बहुत ही बेहतरीन साइज। अभी तो ये लगा ले और भी ज़्यादा साइज होगा इसका। ये देखिए, जो इसका तना है वो भी बहुत ही शक्तिशाली तना है। इधर देखो, तो बहुत ही बेहतरीन है भाई फिलहाल तो प्याज। अभी इसमें पानी और भी लगेगा और भी इसकी साइज़ बड़ा होगा। और इधर है टमाटर, टमाटर एक साइड में टमाटर लगा रखा है, एक साइड में प्याज है। यानी इसको बोलते हैं मिश्रित खेती। मान लो प्याज का भाव ठीक ना रहा तो टमाटर का अच्छा रहेगा, टमाटर का ना रहा तो प्याज का अच्छा आ जाएगा। एक तो फसल जीत में रही रहेगी, अगर दोनों फसल का भाव आ गया तो किसान की बल्ले बल्ले है। तो अभी देखो भाई, इसमें अच्छे से निराई गुड़ाई भी हो चुकी है, मिट्टी भी चढ़ा दी है और अभी ग्रोथ बहुत बढ़िया है। और टमाटर देखो भाई, ये टमाटर है, साइज देख सको हो, कलर देख सको, बिल्कुल सुनहरा कलर है और कोई भी कीट पतंगा नहीं है इसके अंदर। तो अभी तैयार होने तो शुरू हो गए हैं, लेकिन हार्वेस्टिंग अभी नहीं की है इसकी। इसी प्रकार से देखिए गुच्छों में लगे हुए हैं फिलहाल तो। ये देखो भाई, तो यहाँ तक है टमाटर के और आगे है फिर प्याज की खेती। तो कमेंट करके बताओ भाई किसी लागी। बीच बीच में आपने दिखाते रहेंगे, जैसा भी ग्रोथ हुई, हार्वेस्टिंग हुई, वैसे वैसे आपको दिखाते रहेंगे। फिलहाल बहुत बढ़िया है, किसी प्रकार की कोई भी दिक्कत नहीं है प्याज में और टमाटर में। साइज़ देख सको, बहुत ही बेहतरीन साइज़ बढ़ रहा है प्याज का।